किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस समय सोयाबीन की फलियों में दाना भरने का काम चल रहा है, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस समय सोयाबीन में क्या डालें जिससे पौधे में कीट और फंगस ना लगे और फलियों में दाना मोटा, चमकदार और वजनदार बने, यानी कि कुल मिलाकर बात करें तो soyabean ki paidavar ज़्यादा हो। तो इस समय कुछ क्षेत्रों में पत्ती खाने वाली इल्लियाँ नज़र आ रही हैं, तो कुछ क्षेत्रों में इल्लियों के साथ साथ सफ़ेद मक्खी भी देखने को मिल रही हैं और आजकल फंगस की समस्या भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है, जिससे सोयाबीन में पीलापन भी आ रहा है। तो इस समय हमें सोयाबीन को किस प्रकार से सुरक्षित रखना चाहिए, सोयाबीन को सुरक्षित रखने के लिए हमें किन किन चीज़ों को प्रयोग में लाना चाहिए, उसके बारे में आपको वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटे का निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिएगा। अब हम सबसे पहले नंबर पर बात करते हैं कि सोयाबीन को रस चूसक कीट और इल्लियों से सुरक्षित कैसे रखें। तो किसान भाइयों, अगर आपके खेत में आपको सिर्फ इल्लियाँ नज़र आ रही हैं तो आप क्लोरेंट्रानिलीप्रोल या फिर फ्लूबेंडियामाइड केमिकल वाली दवाओं का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपके सोयाबीन के खेत में इल्लियाँ कंट्रोल हो जाएगी। अब किसान भाइयों, इनकी जो कंपनियां हैं उसकी बात करें तो क्लोरेंट्रानिलीप्रोल के रूप में आपको एफएमसी की कोराजन, बीएसएफ की वेस्टिकोर और इसके अलावा सिजेंटा की एम्प्लिको देखने को मिल जाएगी, तो आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। और फ्लूबेंडियामाइड के रूप में आप बायर की फेम या टाटा की टाकोमी का प्रयोग कर सकते हैं। और किसान भाइयों, अगर आपको इल्लियों के साथ साथ सफ़ेद मक्खी या रसचूसक कीट भी नज़र आ रहे हैं तो आप थायोमेथेक्सोम प्लस लेमड़ा साइलोथ्रिन या फिर बेटा साइफ्लूथ्रिन प्लस एमिडाक्लोप्रिड का प्रयोग कर सकते हैं। अगर इनमें हम कंपनियों की बात करें तो आप थायोमेथेक्सोम प्लस लेमड़ा साइलोथ्रिन के रूप में सिजेंटा की अलिका और बेटा साइफ्लूथ्रिन प्लस एमिडाक्लोप्रिड के रूप में आप बायर की सोलोमोन का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे सोयाबीन में इल्लियों के साथ साथ रस चूसक कीट भी कंट्रोल हो जाएंगे। अब किसान भाइयों, दूसरे नंबर पर बात करते हैं सोयाबीन को फंगस से सुरक्षित कैसे रखें। तो किसान भाइयों, अगर आपको अपने सोयाबीन में फंगस नज़र आ रही हैं, यानी कि कहीं पे फलियां सड़ी हुई नज़र आ रही हैं या फिर पौधे पर आपको कहीं पर भी फंगस नज़र आ रहे हैं, तो आप टेबुकोनाजोल या फिर टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर या फिर डाइमेथोमार्फ प्लस पायरेक्लोस्ट्रोबिन केमिकल वाली फंगिसाइड का प्रयोग कर सकते हैं। अब अगर बात करें तो टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर के रूप में आपको एक्सेल की स्वाधीन मिल जाएगी, तो आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। और आप डाइमेथोमार्फ प्लस पायरेक्लोस्ट्रोबिन के रूप में कृषि रसायन की फ्लिक्स सुपर आपको बाज़ार में मिल जाएगी। अगर आप चाहे तो इनका प्रयोग कर सकते हैं, नहीं तो आप इन केमिकल वाली किसी भी दवाओं का प्रयोग कर सकते हैं।
यह तो किसान भाइयों, हमने बात की सोयाबीन को कीट और फंगस से सुरक्षित कैसे रखें। अब हम बात करते हैं कि सोयाबीन में हमें क्या डालना चाहिए जिससे सोयाबीन की फलियों में जो दाना बनेगा वह मोटा, मजबूत और चमकदार बने। तो किसान भाइयों, आप इसके लिए पोटास का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि पोटास किसी भी फसल के फल की साइज को बढ़ाता है, यानी कि फलियों में दाना भराव अच्छे तरीके से करता है, दाने को चमकदार बनाता है और दाने का वजन बढ़ाता है। तो किसान भाइयों, आप पोटास का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो पोटास के रूप में आप एनपीके का जो घुलनशील खाद आता है जीरो जीरो पचास, उसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि उसमें पचास प्रतिशत पोटास मौजूद होता है और पोटास के साथ साथ उसमें सल्फर भी मौजूद होता है, जो पौधे के लिए बहुत ही आवश्यक है। और किसान भाइयों, तिलहनी फसलों के लिए सल्फर एक बहुत ही महत्वपूर्ण पोषक तत्व तो माना गया है। तो आप जीरो जीरो पचास खाद का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे सोयाबीन में दाना भराव बहुत अच्छे तरीके से होगा। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने मुख्य रूप से तीन चीज़ों के बारे में बात करी कि सोयाबीन को कीट और इल्लियों से सुरक्षित कैसे रखें, अगर फंगस लग रही है तो उसको ठीक कैसे करें और सोयाबीन की अच्छी पैदावार के लिए हमें क्या डालना चाहिए। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।